Hello guys, welcome to my YouTube channel SAILOR SYED। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ what is a chemical tanker ship. अगर आप chemical tanker ship के बारे में जानना चाहते हैं, प्रैक्टिकल नॉलेज उसकी लेना चाहते हैं, तो इस वीडियो को आप एंड तक देखें, स्किप मत करिएगा, वरना आपको समझ नहीं आएगा what I am trying to explain you. So basically मैं आपको ये नहीं बताऊंगा आज के type 1, type 2, type 3 chemical tanker ship क्या होता है, ये सब आप गूगल से पढ़ सकते हैं। But yeah, when you go on ship, you just see in your ship's particular or somewhere whether your ship is a type 1 chemical tanker, type 2 chemical tanker or type 3 chemical tanker. आपको सिर्फ इतना पता होना चाहिए। Basically, you get to know the practical knowledge. क्या होता है chemical tanker? जैसा कि आप मेरे पीछे देख सकते हैं, जिस भी जहाज़ पे आपको बहुत सारा पाइपलाइंस दिखे वो एक chemical tanker है, और उसका मैनिफोल्ड एरिया में बहुत सारे मैनिफोल्ड होंगे। जिस शिप के बहुत सारे मैनिफोल्ड होंगे वो होगा typical pure chemical carrier. But at present I am sailing on oil chem vessel. So oil chem मतलब ऑयल भी कैरी कर सकता है और केमिकल भी कैरी कर सकता है। सो ऑयल कैम में we don't have individual manifold of each tank, but we have like one wing, वो number 1 manifold, two wing, two wing मतलब 2 पोर्ट 2 स्टारबोर्ड, 1 विंग मतलब 1 पोर्ट 1 स्टारबोर्ड। तो 1 wing 1 port 1 starboard, 2 wing 2 port 2 starboard, उनका एक कॉमन मैनिफोल्ड रहेगा, यानी 1 2 3 4 5 6 स्लॉप्स। तो हमारे जहाज पे 7 मैनिफोल्ड तो cargo टैंक्स के रहेंगे, उसके बीच में एक रहेगा कॉमन मैनिफोल्ड। कॉमन मैनिफोल्ड मतलब वो सातों टैंक से हम cargo उस मैनिफोल्ड को ना यूज करके कॉमन मैनिफोल्ड में डाल सकते हैं। कंफ्यूज हो रहे हो? कोई बात नहीं, मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाता हूँ। अब अपने मैनिफोल्ड एरिया पे लेके चलता हूँ कि मैनिफोल्ड क्या होता है, मैनिफोल्ड पे कैसे होजेस कनेक्ट होते हैं, कॉमन लाइन क्या होती है, cargo कैसे लाइन के थ्रू आता है। Whenever you go on chemical tanker, आप किसी भी एक टैंक की पाइपलाइन पकड़ लीजिए, कैच कर लीजिए। मैं आपको टिपिकली दिखाता हूं अभी इस जहाज पे कि अगर आपको ये पता करना हो कि इतना सारा पाइपलाइंस कौन सा कहाँ कैसे जा रहा है, तो आप उसको कैसे मैनेज करोगे। I'll show you my manifold area and I'll show you from the manifold area how the hose is connected, how the cargo gets transferred, how it is going in the tanks. Practical, everything practical. तो ये वीडियो को स्किप मत करिएगा, आप पूरा देखिएगा एक पाइपलाइन को हम कैसे ट्रैक करते हैं और कैसे उसके पंप स्टैक तक जाते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, this is the manifold area of my ship. Manifold area आप देख सकते हैं कितने सारे मैनिफोल्ड हैं, 1 2 3 4 5 6। आप देखेंगे हर मैनिफोल्ड के ऊपर नंबरिंग होता है, जैसे कि आप देख सकते हैं this is manifold number 6। So this 6 means 6 port 6 starboard cargo tank का ये मैनिफोल्ड है।
Now when you move ahead you see this is number five. So number five मतलब ये देखेंगे आप यहाँ पे इस पे नंबरिंग होती है नंबर फाइव। ये manifold number five port, five starboard cargo oil tank का है। सेम ऐसे ही फोर थ्री टू वन ये सारे मैनिफोल्ड है, लेकिन इन मैनिफोल्ड्स के बीच में एक होता है कॉमन लाइन। कॉमन लाइन हमारी ये है। हमेशा हम प्रिफर करते हैं कि हम cargo डिस्चार्ज या लोड कॉमन लाइन से ही करें। क्यों? Because this common line is interconnected to all the manifold area. जैसा कि आप देख सकते हैं ऊपर ये हमारा कॉमन लाइन, ये हमारे क्रॉस ओवर वॉल्स, ये सारा इंटरकनेक्टेड है, बट अभी आपको समझ नहीं आएगा। सो, मैं आपको यही बताना चाहता हूँ, जब भी आप जहाज़ पे जाएं आप एक लाइन पहले पकड़ें। आइए मैं आपको दिखाता हूँ आपको करना क्या है। ये मैनिफोल्ड एरिया में हमारा ये वेपर रिटर्न लाइन होता है। वेपर रिटर्न लाइन एक ही आगे होता है, एक पीछे होता है। एक जहाज़ पे दो वेपर रिटर्न लाइन होता है। इस वेपर रिटर्न लाइन की कलर कोडिंग होती है रेड, येलो, रेड। ये पार्ट हंड्रेड एम एम, ये येलो पार्ट 800 एम एम और ये पार्ट 100 एम एम। टोटल मिला के 1000 एम एम ये सब होना चाहिए। ओके, क्या यूज़ है वेपर रिटर्न लाइन का? ये यूज़ है अगर हम कोई cargo लोड कर रहे हैं जिसके वेपर्स हम बाहर हवा में नहीं निकाल सकते, हम वेपर रिटर्न लाइन पे एक होस कनेक्ट करते हैं, जो वेपर हम टर्मिनल को वापस दे देते हैं उस होस से। That's it. This is the use of vapour return line. So now coming back to our pipelines. So मैं आपको एक पर्टिकुलर टैंक, जैसे ये हमारा नंबर फोर मैनिफोल्ड है। अब इस मैनिफोल्ड से हमारा cargo टैंक पे ये पाइपलाइन जा रहा है। इसके बीच में कितने वॉल्व हैं, क्या वॉल्व हैं, ये आपको बताता हूँ। करते हैं, चलो मैं आपको ट्रैक करके दिखाता हूँ। ये मैंने चौक ली, अब मैं इसको ट्रैक कर रहा हूँ। यहाँ ट्रैक करते सबसे पहले आया manifold valve, first valve manifold valve. All ships, damn ships, you will have this first valve, manifold valve. इसको ओपन किए बिना ना cargo बाहर जाएगा ना अंदर आएगा। ओके, विल मूव अहेड. इस पाइपलाइन को हमें पकड़ लेना है। ये पाइपलाइन कहाँ जा रही है, थोड़ा डिफिकल्ट है, chemical tanker है, इजीली नहीं पकड़ पाओगे, थोड़ा इधर उधर उधर करके जाना पड़ेगा भाई, ठीक है। ये हमारी पाइपलाइन चल रही है। एक और वाल्व बीच में आ गया। इस वॉल्व को बोलते हैं क्रॉस ओवर वॉल्व। ये वो वॉल्व है जो हम कॉमन लाइन में डालते हैं, मतलब cargo वहां से आया, यूं ऊपर चढ़ा, ये वॉल्व खुला और इस वॉल्व से ये हमारा कॉमन लाइन थी, ये वॉल्व हमने खोल दिया और यहाँ से ये हमारी कॉमन लाइन में कनेक्ट हो गई।
जैसा कि आप देख सकते हैं, ये टिपिकल यहाँ पे ये हमारा कॉमन लाइन में cargo अभी आ चुका है। अब लेकिन cargo आया कॉमन लाइन में, ये वॉल्व खोला, क्रॉस ओवर वॉल्व, वो वॉल्व खोला, मैनिफोल्ड वॉल्व, लेकिन cargo तो हमें गिराना है नंबर चार टैंक में। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, इस लाइन को जैसा कि आप देख सकते हैं ये नीचे से आके यहाँ आ रही है लाइन, इस जगह ये नीचे जा रही है ना, ये देखिए सेम लाइन जो मैंने स्टार्ट की थी यहाँ आके ये आई यहाँ। हर टैंक का लाइन मास्टर वॉल्व होता है। This is the line master of number four cargo tank. ये वॉल्व खोल दिया, कितने वॉल्व खुल गए अभी तक? Manifold, crossover, line master. ये लाइन मास्टर खोलते ही जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ मार्किंग भी है, नंबर फोर, cargo नंबर फोर की लाइन में आ गया। अब ये आगे चला, ये देखिए वहां से लाइन मास्टर में आया, लाइन मास्टर से ये नंबर चार की लाइन नीचे जा रही है। गौर से देख लीजिएगा, ये लाइन मैं आपको नीचे जाके दिखाता हूँ, ये पंप स्टैक पे किधर मिल रही है। ओके, ये मैंने एरो लगाया है, ये आपने देखा एरो लगाया था मैंने, ये लाइन यहाँ से आ रही है, चल रही है, चल रही है, चल रही है, चल रही है, और यहाँ आके ये फाइनली इधर जा रही है फोर स्टारबोर्ड में और इधर आ रही है फोर पोर्ट में। यहाँ पे एक ब्लैंक होता है, इन केस हमें और सेग्रीगेट करना है cargo तो, तो ये ब्लैंक भी हम यूज़ कर देते हैं। इसको बोल्ट्स खोलते हैं और ये नीचे हो जाता है। But you see it is coming here now, you see it is going this way and this way. Why it is going this way? ये जा रही है जब हम cargo लोड करते हैं ड्रॉप लाइन, और ये लाइन जा रही है हमारी पंप स्टैक पे। एक वॉल्व और आ गया, इसको बोलते हैं ड्रॉप वाल्व। ओके, ड्रॉप मतलब गिरना, मतलब जब हम cargo लोड कर रहे हैं। और यहाँ जब दूसरी ब्रांच आएगी इसकी, जो ये पंप हमारा ये पंप है, पंप स्टैक से निकल के आ रही है लाइन ये वाली, इसको बोलते हैं डिस्चार्ज वॉल्व। डिस्चार्ज मतलब जब हम cargo डिस्चार्ज करेंगे। So this drop valve, this discharge valve. Do not get confused whenever you go on board. Drop का मतलब जब खोलना है जब cargo लोड कर रहे हैं, डिस्चार्ज तब खोलना है जब cargo डिस्चार्ज कर रहे हैं। सो अगेन मैं आपको बताता हूँ कितने वॉल्व हमने खोले। सबसे पहले नंबर चार का मैनिफोल्ड वॉल्व, फिर क्रॉस ओवर वॉल्व कॉमन लाइन का, फिर हमने नंबर चार का लाइन मास्टर, मतलब एक लाइन का वो मास्टर वाल्व है, जब तक वो वाल्व नहीं खुलेगा नंबर चार में cargo नहीं आएगा। फिर अगर हम लोडिंग कर रहे हैं तो ड्रॉप वाल्व, discharging कर रहे हैं तो डिस्चार्ज वाल्व। डिस्चार्ज वाल्व हमेशा पंप स्टैक पे आ रहा होगा। ये हमारा पंप स्टैक है, जैसा कि आप देख सकते हैं, this is the pump starting local control. Okay, pump stack आपको हमेशा ऐसा दिखेगा। तो इसको आप यहाँ से भी ट्रैक कर सकते हैं कि अगर आप यहाँ से चले, यहाँ से आए, this valve comes first is your discharge valve. Pump stack से जो पहला वाल्व आएगा डिस्चार्ज वाल्व, और इधर से अगर हम आएंगे इसके बराबर में आप देख सकते हैं ये लाइन जा रही है नीचे, हमेशा सेम पाइपलाइन रहेगा ये लोड और डिस्चार्ज का। ये देख रहे हैं आगे चल रही है, चल रही है, ये नीचे आया और यहाँ ये गिर गया cargo, ड्रॉप ड्रॉप, ये सीधा cargo टैंक में जा रहा है। Loading by this line, discharging pump stack के पास मैं आपको ऑलरेडी दिखा चुका हूँ। सिंपल प्रोसीजर है, कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। आपको थोड़ा सा वीडियो देख के कॉम्प्लिकेटेड सा लगेगा, क्या है, क्या दिखा रहा है, कौन सा वाल्व खोला, कहाँ से कहाँ cargo आया। इट्स एक्चुअली डिफरेंट कि chemical tanker क्या होता है, ईजिली आप नहीं ट्रेस कर पाते, बट ये मैंने आपको बिल्कुल एक सटीक तरीका बताया है आपको chemical tanker को कैसे ट्रेस करना है। मैनिफोल्ड से एक लाइन पकड़िए, उस एक लाइन को ट्रेस करते हुए जाइए, उस लाइन पे ऐसे एक चौक ले लीजिए, ऐसे करके अपना लाइन ट्रेस करते रहिए, करते रहिए, ये ऊपर कहाँ जा रहा है, इधर कहाँ जा रहा है, पूरा ऐसे अपना ट्रेस करिए, लाइंस देखते रहिए कहाँ जा रहा है, बीच में कौन से वॉल्व आ रहा है। Best man to help you on chemical tanker is pump man. आपके जहाज़ पे पंप मैन रहेगा, पंपी को पूछिए, पंपी ये कौन सा वॉल्व है, ये कैसा वाल्व है, ये लाइन कहाँ ऊपर क्यों जा रहा है, ये लाइन यहाँ इधर क्यों जा रहा है। What I am trying to say is catch one line, you will get to know all the lines. एक लाइन में आपने पता कर लिया कौन सा वाल्व है, line master, drop, discharge, crossovers, कौन सा वाल्व कहाँ मिल रहा है, कौन सा वाल्व किधर है। Life will be easy for you. So idea of this video is to make you understand the practical knowledge of chemical tanker.
X Y Z category cargo, type 1, type 2, type 3 chemical tankers, you can do Google on it, no use. पता होना चाहिए आपको, लेकिन life is all about being practical on ship. तो by now you must guys have been clear कि आई नो थोड़ा टिपिकल होगा समझना, आप लोगों को इजीली समझ नहीं आया होगा, बट थोड़ा बहुत तो आइडिया मिल ही गया होगा यार। इतना मैं पाइपलाइन वाइपलाइन में से उतर के आया, आपको पूरा वीडियो दिखाया, पूरा चौक लिया, पूरा लाइन बनाया, अपना लाइंस गंदा किया, अभी ये लाइन मुझे मिटाना भी पड़ेगा। सो बाय नाउ थोड़ा बहुत तो समझ ही गए होंगे आप लोग, आ, जितना भी समझे। एनीवेज मेरा मेन मकसद यही था, जितना आप तक नॉलेज पहुंचा सकूं पहुंचाऊं। Thanks for watching, please like, subscribe and share my YouTube channel. और next video I am going to make on chemical tanker operations, how we do chemical tanker operations. So अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा और आप अगर चाहते हैं मैं किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो बनाऊं, so do comment in the comment box section. Thank you.